नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चाय को बनाकर दिखाएंगे। दोस्तों, यदि आप इस चाय में सिर्फ दो चीजें डालकर इस चाय को बनाते हैं तो इस चाय को बनाकर पीने से ही सिर से लेकर पैर तक आपके शरीर की सभी बीमारियों का जड़ से सफाया हो जाएगा। दोस्तों, 300 से अधिक बीमारियां आपके शरीर से दूर रहेंगी। vaat, pitta, cough, गैस और खून से जुड़ी बीमारियां आपके आसपास भी नहीं आएगी। आपकी चाहे नसों में कैसी भी ब्लॉकेज हो, नसों में दर्द रहता हो, सूजन हो, ऐठन हो, Varicose veins की समस्या हो, इन सब को ये जड़ से मिटा देगा। ऐसा चमत्कारी नुस्खा है। और दोस्तों, हार्ट ब्लॉकेज को खोलने का इससे कारगर कोई उपाय हो नहीं सकता। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, हम सभी कहीं ना कहीं बीमारियों से पीड़ित रहते हैं और हमें जरूरत है एक ऐसे नुस्खे की जो सभी बीमारियों पर बराबर रूप से काम करे और खासकर dil ki bimariyon पर, खासकर हमारे शरीर की इम्यून पावर को बढ़ाने के लिए। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ही नुस्खे को बनाकर दिखाऊंगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो की जो मुख्य सामग्री है वह है दोस्तों arjun ki chaal. अर्जुन एक औषधीय पेड़ है जो भारत में आसानी से पाया जाता है। आप किसी भी पार्क वगैरह में या सड़क के किनारे अर्जुन के पेड़ को खड़े हुए देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों, ये आपको जितनी आसानी से मिल जाता है आप इसको हल्के में मत लेना, क्योंकि ये आपके शरीर की बहुत सारी बीमारियों का एक कारगर इलाज है। दोस्तों, arjun ki chaal का प्रयोग हृदय रोग, cholesterol, high blood pressure, diabetes, पेट के रोग, मोटापे जैसी बीमारियों के इलाज के लिए बहुत अधिक कारगर दवा की तरह प्रयोग किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, आपको टाइम वेस्ट ना करते हुए आपको बताएंगे इस नुस्खे के बारे में। वैसे मैं आपको अलग-अलग नुस्खे भी बताऊंगा इसी के साथ में, और एक नुस्खा बताऊंगा कॉमन जो आप सभी तरह से प्रयोग कर सकते हैं। सबसे पहले हाई ब्लड प्रेशर के लिए। दोस्तों, यदि high bp की आपको समस्या है, ये high bp हमारे शरीर की बहुत सारी बीमारियों का कारण बनता है। इससे हमारा दिल कमजोर होता है, हमें heart attack का डर बना रहता है। 3 ग्राम चूर्ण अर्जुन की छाल का लेकर आप सुबह शाम दूध के साथ यदि लेंगे तो आपकी हाई ब्लड प्रेशर की समस्या बिल्कुल सही हो जाएगी और आपको इस बीमारी या इस बीमारी के कॉम्प्लिकेशन का सामना नहीं करना पड़ेगा। यदि आपको cholesterol की समस्या है और आपके शरीर में बैड cholesterol भरा हुआ है, आप बैड cholesterol को कम करना चाहते हैं, अच्छे cholesterol की मात्रा को भी एक लिमिट तक लेकर आना चाहते हैं, जिससे कि आपको heart attack, heart blockage या दिल की बीमारियों का सामना ना करना पड़े, तो दोस्तों आपने क्या करना है, एक कप पानी में 3 ग्राम अर्जुन की छाल का चूर्ण डालकर उबालें। पानी की मात्रा आधी रहने पर इसे सुबह शाम गुनगुना पी लें। इससे आपका बढ़ा हुआ बैड cholesterol दूर होगा। डायबिटीज के रोगी इसे ले सकते हैं क्योंकि ये उनके शुगर लेवल को भी कंट्रोल करेगा और cholesterol की समस्या का भी इलाज करेगा। दोस्तों, cholesterol, हृदय रोग, धमनियों में ब्लॉकेज की समस्या में अर्जुन की छाल का आपको नियमित प्रयोग करना चाहिए। और यदि कुछ समय तक आप कुछ महीनों तक अर्जुन की छाल का प्रयोग करेंगे और इसके साथ में दो कली लहसुन की भी सुबह खाली पेट खाएंगे तो दोस्तों आपको जो नतीजे मिलेंगे उन्हें देखकर आप भी दंग रह जाएंगे। आपकी ये दिल से, से जुड़ी जितनी भी बीमारियां हैं वो बिल्कुल दूर हो जाएंगी। आपका मोटापा, पेट की चर्बी मक्खन की तरह पिघल जाएगी, आप बिल्कुल स्लिम और फिट बन जाएंगे। दोस्तों हर तरह के दर्द की भी एक रामबाण दवा है, हर तरह के दर्द को दूर करती है, चाहे जोड़ों का, घुटनों का, कमर का, किसी भी प्रकार का दर्द हो। पेट के रोगों को भी दूर करने के लिए आप arjun ki chaal का प्रयोग कर सकते हैं। arjun ki chaal की आप चाय भी बना सकते हैं। बस आपने क्या करना है, चाय पत्ती की जगह इसकी छाल को पानी में उबालकर उसमें दूध व आप गुड़ मिलाकर उसका सेवन कीजिए। दोस्तों आप इसमें एक चुटकी दालचीनी का प्रयोग भी कीजिए और फिर देखिए नजारे। दोस्तों आपके शरीर बिल्कुल निरोगी बन जाएगा, आपके शरीर की हर तरह की बीमारी का इलाज हो जाएगा, आपके दिल को भी पोषण देने का काम करेगा, आपके दिल को मजबूत बनाने का काम करेगा। इतना कारगर है ये नुस्खा। अब दोस्तों हम आपको बताते हैं कि यदि आपको कोई भी बीमारी है, आप कॉमन बीमारियों के लिए arjun ki chaal का प्रयोग करना चाहते हैं तो इसका सबसे बेस्ट तरीका नसों में दर्द, सूजन, ऐंठन, ब्लॉकेज, सभी तरह की दर्द को दूर करने के लिए आप इसका काढ़ा बनाकर इसका सेवन कीजिए। आपने उसके लिए क्या करना है, एक टुकड़ा arjun ki chaal का लेना है, उसको आपने धोकर साफ कर लेना है और दो, एक से डेढ़ गिलास आपने पानी लेना है, उसमें इस टुकड़े को डाल देना है। एक छोटा आप दालचीनी का टुकड़ा या पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। यदि आपके पास दालचीनी की छाल नहीं है तो आप उसके पाउडर का भी प्रयोग कर सकते हैं। आपने इनको एक गिलास या डेढ़ गिलास पानी में उबालना है और आपने इसको तब तक उबालना है जब तक ये एक कप न रह जाए और जब यह पानी उबल उबल कर एक कप रह जाए तब आपने इसका सेवन करना है और आपने इसका सेवन करना है सुबह खाली पेट। दोस्तों आप इसमें अपने स्वाद के लिए शहद का प्रयोग कर सकते हैं। यदि आपको डायबिटीज है तब आपने शहद का प्रयोग नहीं करना है। आप इसको कोई भी व्यक्ति ले सकता है, चाहे उसको डायबिटीज हो या वो नॉर्मल हो। और दोस्तों ये बहुत कारगर नुस्खा है। और यदि आप चाय बनाकर सेवन करना चाहे तो चाय में भी अपने चाय पत्ती की जगह है अर्जुन के छाल के पाउडर और दालचीनी के एक चुटकी डाल देनी है। आप उससे चाय बनाकर पीजिए, उसको दूध में उबाल लीजिए तो दोस्तों आपको टेस्ट भी आएगा और आपकी हेल्थ भी सही होगी। तभी तो हम कहते हैं दोस्तों कि कौन कहता है चाय के नुकसान। आप दो चीजों की चाय बनाकर पी लो और फिर देखिए कि बीमारियां 300 से अधिक बीमारियां आपके शरीर से कितनी दूर भाग जाएंगी, आपके तो आसपास भी नहीं आएंगी। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दें। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।